परिचय। जल्दी करो बेटा, हमें बहुत सी वस्तुएँ पैक करनी हैं। हाँ, मैं आ रहा हूँ। कृपया मेरी तीन लाल और दो सफ़ेद गेंदें पैक कर दीजिए। ठीक है, वे मुझे दे दो। नहीं, सफ़ेद इस ओर और लाल वाली मध्य में। अच्छा, तुम इन्हें अलग अलग क्रम में व्यवस्थित करने का प्रयास कर रहे हो। हाँ, मैं ऐसा ही कर रहा था, लेकिन मुझे नहीं पता कैसे। इसे क्रमचय और संचय कहते हैं। इसमें हम वस्तुओं को क्रम में क्रम के बिना व्यवस्थित करते हैं। क्या आप मुझे इसके बारे में और बता सकते हैं? हाँ हाँ, बिल्कुल। इस पाठ में आप वस्तुओं को अलग-अलग तरीके से व्यवस्थित करना सीखेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। आधारभूत सिद्धांत का प्रयोग करते हुए वस्तुओं की संख्या गिनना, तरीकों की संख्या ज्ञात करना जिनमें कार्य किया जा सकता है, वस्तुओं को क्रम में और बिना किसी क्रम में व्यवस्थित करना। गणना का आधारभूत सिद्धांत। गणना का आधारभूत सिद्धांत। पहले आइए इसे एक उदाहरण से समझें। रमेश आगरा से चेन्नई रेलगाड़ी से जाना और चेन्नई से वापस दिल्ली वायु मार्ग द्वारा आना चाहता है। आगरा से चेन्नई के लिए तीन अलग-अलग रेलगाड़ियाँ हैं और चेन्नई से आगरा के लिए दो अलग-अलग उड़ानें हैं। वो कितनी तरह से यात्रा कर सकता है? हल है, चूँकि वो चेन्नई जाने के लिए तीन रेलगाड़ियों में से किसी एक का चयन कर सकता है और इस तरह के प्रत्येक चुनाव के लिए उसके पास आगरा लौटने के लिए दो विकल्प हैं। वो तीन गुणा दो तरीकों से यात्रा कर सकता है, अर्थात छह तरीके। गणना के आधारभूत सिद्धांत की व्याख्या नीचे की गई है। यदि एक घटना m भिन्न तरीकों से घटित हो सकती है, तदुपरांत एक अन्य घटना n भिन्न तरीकों से घटित हो सकती है, तो दिए हुए क्रम में दोनों घटनाओं के भिन्न तरीकों से घटित होने की कुल भिन्न संख्या m गुणा n है।
यदि एक घटना M1 भिन्न तरीकों से घटित हो सकती है, तदोपरांत एक दूसरी घटना M2 भिन्न तरीकों से घटित हो सकती है और उसके बाद एक तीसरी घटना M3 भिन्न तरीकों से घटित हो सकती है और इसी प्रकार घटनाओं की किन्हीं परिमित संख्या तक तो ऐसे तरीकों की कुल संख्या जिनमें सभी घटनाएँ बताए गए क्रम में घटित हो सकती हैं M1 गुणा M2 गुणा M3 और इसी प्रकार आगे तक है। उदाहरण, तीन पदों के लिए छह आवेदक हैं। कितने तरीकों से पदों को भरा जा सकता है? हल, पहले पद को छह तरीकों से भरा जा सकता है, दूसरे पद को पाँच तरीकों से भरा जा सकता है और फिर तीसरे पद को चार तरीकों से भरा जा सकता है। साहचर्य के सिद्धांत द्वारा तीनों पदों को छह गुणा पाँच गुणा चार बराबर 120 तरीकों से भरा जा सकता है। क्रमचय। क्रमचय वस्तुओं का एक क्रमित विन्यास होता है। आपकी अवधारणाओं को स्पष्ट करने के लिए नीचे अवधारणा दी गई है। तीन गेंदें हैं जो एक क्रमित विन्यास में व्यवस्थित हैं। उदाहरण के रूप में अक्षरों ए और बी के क्रमचयों पर विचार करें। ये सोचें कि ए और बी को आप कितने भिन्न तरीकों से व्यवस्थित कर सकते हैं। क्रमचय में क्रम का बड़ा महत्व है। ए बी बी ए। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे दोनों क्रमचयों में केवल क्रम का अंतर है। हमारे पहले क्रमचय ए बी में ए पहला है और बी अंतिम है। दूसरे क्रमचय बी ए में हमने क्रम को इस प्रकार से बदल दिया कि बी पहला हो जाता है और ए अंतिम। क्रमचय जब सभी वस्तुएँ भिन्न भिन्न हैं। प्रमेय एक, एन भिन्न वस्तुओं में से एक समय में आर वस्तुओं को लेकर बनाए गए क्रमचयों की संख्या, जहाँ शून्य आर से कम है, जो कम या बराबर है एन के, तथा वस्तुओं की पुनरावृत्ति नहीं होती है। एन गुणा एन घटा एक गुणा एन घटा दो, एन घटा आर जमा एक तक, जिसे एनपीआर से निरूपित करते हैं।
क्रम गुणित संकेतन। एक प्राकृत संख्या n का क्रम गुणित n से कम या इसके बराबर धन पूर्णांकों के गुणनफल के बराबर होता है। एक गुणा दो गुणा तीन गुणा चार इत्यादि n घटा एक गुणा n तक बराबर n क्रम गुणित और शून्य क्रम गुणित बराबर एक। उदाहरण के लिए सात क्रम गुणित बराबर सात गुणा छह गुणा पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक बराबर पाँच हज़ार चालीस। पाँच क्रम गुणित बराबर पाँच गुणा चार गुणा तीन गुणा दो गुणा एक बराबर एक सौ बीस। उदाहरण, यदि n क्रम गुणित बटे दो, क्रम गुणित गुणा n घटा दो, क्रम गुणित और n क्रम गुणित बटे चार, क्रम गुणित गुणा n घटा चार, क्रम गुणित दो अनुपात एक के अनुपात में हो तो n का मान ज्ञात करें। हल, n क्रम गुणित बटे दो, क्रम गुणित गुणा n घटा दो, क्रम गुणित अनुपात n क्रम गुणित बटे चार, क्रम गुणित गुणा n घटा चार, क्रम गुणित बराबर दो अनुपात एक। क्रम गुणित गुणा n घटा चार, क्रम गुणित बराबर दो अनुपात एक। इसका अर्थ है n क्रम गुणित बटे दो, क्रम गुणित गुणा n घटा दो, क्रम गुणित गुणा चार, क्रम गुणित गुणा n घटा चार, क्रम गुणित बटे n, क्रम गुणित बराबर दो बटे एक। चार क्रम गुणित गुणा n घटा चार, क्रम गुणित बटे दो, क्रम गुणित गुणा n घटा दो, क्रम गुणित बराबर दो। चार गुणा तीन गुणा दो, क्रम गुणित बटे दो, क्रम गुणित गुणा n घटा चार, क्रम गुणित बटे n घटा दो गुणा n घटा तीन गुणा n घटा चार, क्रम गुणित बराबर दो। बारह बराबर दो गुणा n घटा दो गुणा n घटा तीन। छह बराबर n वर्ग घटा पाँच एन जमा छह। एन वर्ग घटा पाँच एन बराबर शून्य। एन गुणा एन घटा पाँच बराबर शून्य। एन बराबर शून्य या पाँच। जब n बराबर शून्य, n घटा दो क्रम गुणित और n घटा चार क्रम गुणित परिभाषित ना हो। N बराबर शून्य को अस्वीकार करने पर हमारे पास है n बराबर पाँच।
क्रमचय। एनपीआर के लिए सूत्र एनपीआर बराबर एन क्रम गुणित बटे एन घटा आर क्रम गुणित शून्य से कम या बराबर है आर के, जो कम या बराबर है एन के। प्रमेय दो, एन विभिन्न वस्तुओं में से एक समय में आर वस्तुएँ लेकर बने क्रमचयों की संख्या, जबकि पुनरावृत्ति की अनुमति हो, एन की घात आर होती है। क्रमचय जब सभी वस्तुएँ अलग अलग ना हों। प्रमेय तीन, एन वस्तुओं के क्रमचयों की संख्या जहाँ पी समान प्रकार की वस्तुएँ हैं और शेष अलग अलग हैं, बराबर एन क्रम गुणित बटे पी क्रम गुणित। प्रमेय चार, एन वस्तुओं के क्रमचयों की संख्या जहाँ पी एक एक प्रकार की वस्तुएँ हैं, पी दो दूसरे प्रकार की वस्तुएँ हैं, इत्यादि। पी के केवें प्रकार की हैं और शेष यदि कोई हैं तो वे अलग अलग प्रकार की हैं। एन क्रम गुणित बटे पी एक क्रम गुणित गुणा पी दो क्रम गुणित पी के क्रम गुणित तक। उदाहरण, ऐसी तीन अंकीय कितनी संख्याएँ हैं जिनमें अंकों की पुनरावृत्ति नहीं होती है? हल, दस अंक होते हैं जो इस प्रकार हैं। शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ। सैकड़े के स्थान को नौ अशून्य अंकों में से किसी एक के द्वारा भरा जा सकता है, बराबर नौ तरीकों से। दहाई के स्थान को दस अंकों में से किसी एक के द्वारा भरा जा सकता है, सैकड़े के स्थान वाले अंक को छोड़कर नौ तरीकों से। इकाई के स्थान को शेष आठ अंकों में से किसी एक के द्वारा भरा जा सकता है आठ तरीकों से। गणना के आधारभूत सिद्धांत के अनुसार तीन अंकीय संख्याओं की अभीष्ट संख्या बराबर नौ गुणा नौ गुणा आठ बराबर छह सौ अड़तालीस। उदाहरण, विभिन्न रंगों के पाँच ध्वजों से कितने संकेत दिए जा सकते हैं? हल, चूँकि एक संकेत देने के लिए ध्वजों की किसी भी संख्या का प्रयोग किया जा सकता है, अतः निम्नलिखित संभावनाएँ हैं। तरीकों की संख्या जब केवल एक ध्वज का प्रयोग किया जाता है, बराबर पाँच पी एक बराबर पाँच।
तरीकों की संख्या जब किन्हीं दो ध्वजों का प्रयोग किया जाता है, यानी पाँच पी दो बराबर बीस। तरीकों की संख्या जब किन्हीं तीन ध्वजों का प्रयोग किया जाता है, पाँच पी तीन बराबर साठ। तरीकों की संख्या जब किन्हीं चार ध्वजों का प्रयोग किया जाता है, बराबर पाँच पी चार बराबर एक सौ बीस। तरीकों की संख्या जब सभी पाँचों ध्वजों का प्रयोग किया जाता है, पाँच पी पाँच बराबर एक सौ बीस। संकेतों की कुल संख्या 325 के बराबर है। उदाहरण, शब्द ओरिएंटल के अक्षरों के ऐसे कितने शब्द बनाए जा सकते हैं कि स्वर सदैव विषम स्थानों पर हों। हल, शब्द ओरिएंटल में स्वर हैं ओ, आई, ई और ए। शब्द ओरिएंटल में अक्षरों की कुल संख्या आठ है। स्वरों की संख्या चार है। स्वर विषम स्थानों पर आते हैं, अर्थात एक, तीन, पाँच और सात। विषम स्थानों की संख्या चार है। चार स्वरों को चार एक्स चिन्हित स्थानों में व्यवस्थित किया जा सकता है, जो बराबर है चार पी चार तरीकों से, जो कि बराबर है चार क्रम गुणित तरीके के। व्यंजकों की संख्या चार है। चार व्यंजकों को चार स्थानों में व्यवस्थित किया जा सकता है, बराबर चार पी चार तरीकों से, चार क्रम गुणित तरीके से। शब्दों की अभीष्ट संख्या बराबर चार क्रम गुणित गुणा चार क्रम गुणित बराबर चौबीस गुणा चौबीस बराबर पाँच सौ छिहत्तर। संचय। संचय एक ऐसा विन्यास है जिसमें क्रम का महत्व नहीं है। ये परिभाषित करता है कि आप किसी बड़े समूह से एक समूह को कितने तरीकों से चुन सकते हैं। उदाहरण पर विचार करें। फ्रूट सैलेड, सेब, अंगूर और केले का संचय है। वर्णन। हम इस बात पर ध्यान नहीं देते हैं कि फलों का क्रम क्या है। उनका क्रम केले, अंगूर और सेब या अंगूर, सेब और केले भी हो सकता है। लेकिन ये फ्रूट सैलड ही है। एन भिन्न वस्तुओं में से एक समय में आर वस्तुएँ लेकर बनाए गए संचयों की संख्या ज्ञात करने के लिए सूत्र है। एनसीआर बराबर एन क्रम गुणित बटे एन घटा आर क्रम गुणित गुणा आर क्रम गुणित।
संचय। प्रमेय पाँच। क्रमचय और संचय के मध्य गणितीय संबंध। एनपीआर बराबर एनसीआर गुणा आर क्रम गुणित शून्य छोटा है आर से, जो छोटा या बराबर है एन के। महत्वपूर्ण निष्कर्ष। एक, यदि आर बराबर एन तो एनसीएन बराबर एक। दो, यदि आर बराबर शून्य तो एनसी शून्य बराबर एक। तीन एनसीएन घटा आर बराबर एनसीआर, इसका अर्थ है आर वस्तुएँ चुनना। एन घटा आर वस्तुएँ अस्वीकार करने के समान है। चार एनसीए बराबर एनसीबी, इसका अर्थ है ए बराबर बी या ए बराबर एन घटा बी, अर्थात एन बराबर ए घटा बी। प्रमेय छह एनसीआर जमा एनसीआर घटा एक बराबर एन जमा एक सी आर। उदाहरण, यदि एनसीआर अनुपात एनसीआर जमा एक बराबर एक अनुपात दो और एनसीआर जमा एक अनुपात एनसीआर जमा दो बराबर दो अनुपात तीन तो एन और आर के मान ज्ञात करें। हल दिया है एनसीआर अनुपात एनसीआर जमा एक बराबर एक अनुपात दो। एन क्रम गुणित बटे एन घटा आर क्रम गुणित गुणा आर क्रम गुणित अनुपात एन क्रम गुणित बटे एन घटा आर घटा एक क्रम गुणित गुणा आर जमा एक क्रम गुणित बराबर एक अनुपात दो या एन क्रम गुणित बटे एन घटा आर गुणा एन घटा आर घटा एक क्रम गुणित गुणा आर क्रम गुणित गुणा एन घटा आर घटा एक क्रम गुणित गुणा आर जमा एक गुणा आर क्रम गुणित बटे एन क्रम गुणित बराबर एक बटे दो या आर जमा एक बटे एन घटा एक बराबर एक बटे दो या एन घटा तीन आर घटा दो बराबर शून्य। इसे एक नाम दें। एनसीआर जमा एक अनुपात एनसीआर जमा दो बराबर दो अनुपात तीन।
एन क्रम गुणित बटे एन घटा आर घटा एक, क्रम गुणित गुणा आर जमा एक, क्रम गुणित बटे एन, क्रम गुणित बटे एन घटा आर घटा दो, क्रम गुणित गुणा आर जमा दो, क्रम गुणित बराबर दो अनुपात तीन, एन क्रम गुणित बटे एन घटा आर घटा एक गुणा एन घटा आर घटा दो क्रम गुणित आर जमा एक, क्रम गुणित गुणा एन घटा आर घटा दो, क्रम गुणित गुणा आर जमा दो गुणा आर जमा एक, क्रम गुणित बटे एन क्रम गुणित बराबर दो बटे तीन, आर जमा दो बटे एन घटा आर घटा एक बराबर दो बटे तीन, दो एन घटा पाँच आर घटा आठ बराबर शून्य, इसे दो नाम दें। एक और दो को हल करने पर हम प्राप्त करते हैं एन बराबर चौदह, आर बराबर चार। उदाहरण, राजेश के सात मित्र हैं। एक पार्टी में वो एक या अधिक को कितने तरीकों से आमंत्रित कर सकता है? हल, राजेश उनमें से एक को, उनमें दो को या उन सभी को आमंत्रित कर सकता है और ये सात सी एक, सात सी दो, सात सी तीन, सात सी चार, सात सी पाँच, सात सी छह, सात सी सात तरीकों से किया जा सकता है। तरीकों की कुल संख्या बराबर है 127 के। क्या आप जानते हैं भास्कर को भास्कर द्वितीय और भास्कराचार्य के नाम से भी जाना जाता है, जो भारतीय गणितज्ञ और खगोलविद थे। भास्कराचार्य ने इस विषय में महत्वपूर्ण योगदान दिया। सारांश, आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। गणना के सिद्धांत का आधारभूत सिद्धांत इस प्रकार है। यदि एक घटना M1 भिन्न तरीकों से घटित हो सकती है, तदुपरांत एक दूसरी घटना M2 भिन्न तरीकों से घटित हो सकती है और उसके बाद एक तीसरी घटना M3 भिन्न तरीकों से घटित हो सकती है और इसी प्रकार घटनाओं की किन्हीं परिमित संख्या तक तो ऐसे तरीकों की कुल संख्या जिनमें सभी घटनाएँ बताए गए क्रम में घटित हो सकती हैं, m1 गुणा m2 गुणा m3 और इसी प्रकार आगे तक है।
क्रम गुणित एक गुणा दो गुणा तीन गुणा चार इत्यादि n घटा एक गुणा n तक बराबर n क्रम गुणित। N भिन्न वस्तुओं में से एक समय में r वस्तुओं को लेकर बनाए गए क्रमचयों की संख्या। N P R बराबर n क्रम गुणित बटे n घटा r क्रम गुणित शून्य कम या बराबर है r के, जो कम या बराबर है n के। क्रमचय, जब सभी वस्तुएँ भिन्न भिन्न नहीं हों। N वस्तुओं के क्रमचयों की संख्या, जहाँ P1 एक प्रकार की वस्तुएँ हैं, P2 दूसरे प्रकार की वस्तुएँ हैं, इत्यादि P के केवें प्रकार की हैं और शेष यदि कोई हैं तो वे अलग-अलग प्रकार की हैं। N क्रम गुणित बटे P1 क्रम गुणित गुणा P2 क्रम गुणित इत्यादि Pk क्रम गुणित तक। N भिन्न वस्तुओं में से एक समय में r वस्तुओं को लेकर बनाए गए संचयों की संख्या ज्ञात करने के लिए सूत्र है NCR बराबर n क्रम गुणित बटे n घटा r क्रम गुणित गुणा r क्रम गुणित। क्रमचय और संचय में संबंध। NPR बराबर NCR गुणा r क्रम गुणित। शून्य कम है r से, जो कम या बराबर है n के। महत्वपूर्ण निष्कर्ष। यदि r बराबर n तो NCN बराबर एक। यदि r बराबर शून्य तो NC शून्य बराबर एक। NCN घटा r बराबर NCR इसका अर्थ है r वस्तुएँ चुनना, n घटा r वस्तुएँ अस्वीकार करने के समान है। NCA बराबर NCB इसका अर्थ है a बराबर b या a बराबर n घटा b, अर्थात n बराबर a जमा b। NCR जमा NCR घटा एक बराबर n जमा एक CR।